नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, अमेरिकन कंपनी बोइंग ने काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इमेजेस को रिप्रेजेंट किया है और ये जो इमेजेस है ये बोइंग के भारत के अंदर प्लान्स को दिखाती है। तो सबसे पहले तो आप सबको पता है कि हमने एमएमआरसी डील और साथ में एक नेवल एयरक्राफ्ट को प्रोक्योर करने के लिए आरएफआई को जारी कर रखा है। तो ये जो दोनों डील है ये मल्टी बिलियन यूएस डॉलर की डील होगी। तो दुनिया की हर कंपनी इस मल्टी बिलियन यूएस डॉलर की डील को चाहती है जिससे कि वे भी मल्टी बिलियन यूएस डॉलर को कमा सके। तो सबसे पहले तो जो अमेरिकन बोइंग है उन्होंने भारत की आवश्यकताओं को देखा और इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उन्होंने एक हंटर पैकेज को तैयार किया है जिसमें वे अलग-अलग एयरक्राफ्ट को भारत को ऑफर करेंगे। तो उन्होंने जो रिप्रेजेंटेशन इमेजेस दी है तो उसमें लगभग 227 एयरक्राफ्ट को ऑफर किया गया है। उन दोनों इमेजेस को आप अपनी स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो बोइंग ने भारतीय वायुसेना के लिए लगभग 110 F-15 फाइटर जेट को प्लान किया है और ये उसके अपग्रेडेड वेरिएंट होंगे जो कि भारत की जो एयर डोमिनेंस है उसको बढ़ाने का काम करेंगे। इसके अलावा उन्होंने 57 यानी कि Indian Navy के लिए Fa-18 Super Hornet को प्लान किया है और ये Fa-18 के ब्लॉक 3 वेरिएंट होंगे जो कि पुराने वेरिएंट से काफ़ी ज़्यादा एडवांस है और साथ में राफेल फाइटर जेट को भी पूरी कांटे की टक्कर देते हैं। लेकिन यहाँ पर उन्होंने ये जो 57 का नंबर रखा है तो हो सकता है कि ये पॉसिबल ना हो, क्योंकि हमने INS Vikrant के लिए लगभग 26 एयरक्राफ्ट प्लान किए हैं जिसमें Fa-18 या फिर राफेल को सिलेक्ट किया जा सकता है। ये जो 57 एयरक्राफ्ट का नंबर है ये पहले था, लेकिन जैसे ही हमारा टेडी बी एफ प्रोग्राम सामने आया है तो Indian Navy ने इस नंबर को सबसे पहले तो 37 तक कर दिया था, लेकिन बाद में जैसे ही हमारा प्रोग्राम और ज़्यादा तेजी पकड़ता है तो उन्होंने लास्ट जो नंबर है वो यहाँ पर 26 यानी कि 26 एयरक्राफ्ट का कर दिया है। इसके अलावा जो बोइंग है उन्होंने भारत को लगभग 60 अपाचे हेलीकॉप्टर देने का ऑफर दिया है। और अगर आप इन तीनों सिस्टम को देखते हैं तो इनके आने से भारत की एयर डोमिनेंस, सी डोमिनेंस और साथ में बैटलफील्ड में जो डोमिनेंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने वाली है। और इसके अलावा हम पहले से ही प्रेडिटर ड्रोन को ऑपरेट कर रहे हैं और जो पी एट आई है वे भी हमारे द्वारा ऑपरेट किए जाते हैं। और इसी महीने या फिर जून के मंथ में हमें तीन एम एच सिक्सटी रोमियो हेलीकॉप्टर भी मिल जाएंगे। तो इन तीनों अमेरिकन सिस्टम के बाद अगर हम अमेरिका से Fa-18 Super Hornet को भी परचेस कर लेते हैं अपने INS Vikrant के लिए, तो यहाँ पर बोइंग का कहना है कि ये हमारे लिए एक ब्रिज का काम करेगा, क्योंकि अगर हम Fa-18 Super Hornet को लेते हैं तो इसके माध्यम से जो बोइंग है वो भविष्य में हमें अपने जो विंगमैन ड्रोन्स है उनको भी प्रोवाइड कराएगी, जिससे कि हमारी जो कैपेबिलिटीज़ है उनमें और ज़्यादा बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा इस एयरक्राफ्ट के जो विंग्स है वे भी फोल्ड हो जाते हैं, जिससे कि हमारे जो INS Vikrant की लिफ्ट है उसके ऊपर भी ये बड़ी आसान से फिट हो जाता है। और साथ ही साथ इसकी जो कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम है, क्योंकि इसको पहले ही काफ़ी ज़्यादा बड़े नंबर के ऊपर बनाया जा चुका है और कैपेबिलिटीज़ में इसका जो ब्लॉक थ्री वेरिएंट है तो वो राफेल के एम वेरिएंट को पूरी टक्कर देता है। तो मई या फिर जून में इस एयरक्राफ्ट के भारत में ट्रायल्स होंगे, जिससे कि Indian Navy देखेगी कि किस एयरक्राफ्ट को अब प्रोक्योर करना है। तो इसके बाद बोइंग हमें 60 अपाचे हेलीकॉप्टर को भी देना चाहती है और अगर आप भारतीय सेनाओं की आवश्यकता को देखते हैं तो हमें बिल्कुल एडिशनली 40 से लेकर के 60 अपाचे हेलीकॉप्टर की और आवश्यकता है। तो इन तीनों सिस्टम को जो बोइंग है वो पहले से ही काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर बनाती है, जिससे कि ओवरऑल इनकी जो यूनिट कॉस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है। तो आज की तारीख में अगर आप बोइंग कंपनी को देखते हैं तो ये भारत के डिफेंस सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुके हैं, क्योंकि इनको भी कहीं ना कहीं इस मार्केट में बिलियंस ऑफ डॉलर का पोटेंशियल दिखता है। तो ये भी इस 20 से लेकर के 26 बिलियन यूएस डॉलर की डील को नहीं गंवाना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर जो एमएमआरसी डील है वहाँ पर इनके चांस थोड़े से कम है। लेकिन अगर आप इंडियन आर्मी और साथ में Indian Navy के केस को देखते हैं तो वहां से इनको कुछ डील्स मिल सकती है जो कि मल्टी बिलियन यूएस डॉलर की डील हो सकती है। तो इसके बाद जो बोइंग है उन्होंने ये जो पूरा रिप्रेजेंटेशन तैयार किया है, तो अगर आप इसके टोटल अमाउंट को देखते हैं तो ये बड़ी आसानी से 30 से लेकर के 32 बिलियन यूएस डॉलर तक जा सकता है, क्योंकि सबसे पहले तो उन्होंने 110 एयरक्राफ्ट को प्लान किया है जो कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन Indian Navy के लिए उन्होंने जो प्लान बनाया है उसमें भी जीत सकते हैं। भले ही सत्तावन एयरक्राफ्ट की डील उनको ना मिले, लेकिन 26 एयरक्राफ्ट की डील उनको मिल सकती है और हम एडिशनल अपाचे पोटेंशियल है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इस सब के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इंस्टा और ट्विटर के ऊपर फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोनों की जो आईडी है वो आप सबको नीचे मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।